Hyderabad versus Punjab I P L T twenty match जो कि खेला जाएगा नौ अप्रैल शाम साढ़े सात बजे महाराजा यादविंदर सिंह स्टेडियम चंडीगढ़ में। दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे कि कैसी रहेगी पिच रिपोर्ट, क्या रहेंगे वेन्यू रिकॉर्ड्स, कैसा रहेगा हेड टू हेड रिकॉर्ड्स, क्या रहेगी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन और वीडियो के लास्ट में देखेंगे की प्लेयर जो आज के मैच में बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। चंडीगढ़ की पिच देखेंगे तो काफ़ी ऐसी एक्सपेक्ट की जा रही है कि काफ़ी अच्छे स्कोर की उम्मीद रखी जा रही है। यहाँ पे इस पिच पे बैटर और बॉलर दोनों को काफ़ी सपोर्ट मिलेगा। विनिंग चांसेस सेकंड इनिंग के ज़्यादा है जो बैटिंग करेंगे, और कभी कभी देखा गया है कि पिच सेकंड इनिंग में जाते जाते धीमे धीमे स्लो हो जाती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के आप अपनी टीम जरूर बनाइएगा। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं वेन्यू रिकॉर्ड की। मैंने लास्ट दस टी ट्वेंटी मैचों का रिकॉर्ड निकाला है, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाले ने छः मैच और सेकंड बैटिंग करने वाले ने चार मैच जीते हैं। एवरेज स्कोर एक सौ सत्तर का देखेंगे आप। हेड टू हेड की बात करें तो दोनों टीमों ने मैच इक्कीस खेले हैं, जिसमें से हैदराबाद चौदह और पंजाब सात मैच जीती है। पेसर वर्सेस स्पिनर्स की बात करें लास्ट दस मैचों में तो टोटल एक सौ अट्ठारह विकेट गिरे हैं, जिसमें से छियासी पेसर्स को और स्पिनर्स को बत्तीस विकेट मिले हैं। दोस्तों बात करते हैं इस वेन्यू पे मैंने दो रिकॉर्ड निकाले हैं। दो हज़ार चौबीस में मैच हुआ था दिल्ली और पंजाब का इसी I P L में। दिल्ली एक सौ चौहत्तर बनाई थी नौ विकेट के नुकसान पे, पंजाब एक सौ सतहत्तर बनाई थी छः विकेट के नुकसान पे। पंजाब चार विकेट से मैच आसानी से जीत गई थी। सेकेंड इनिंग की बात है ये। दूसरा अफगानिस्तान और इंडिया के बीच टी ट्वेंटी मैच हुआ था, जिसमें अफगानिस्तान एक सौ अट्ठावन रन बनाई थी छः विकेट के नुकसान पे और एक सौ उनसठ बनाई थी चार विकेट के नुकसान पे इंडिया, और इंडिया छः विकेट से मैच आसानी से जीत गई थी। दोनों ही मैचों में आप देखेंगे सेकेंड इनिंग में चेस हो गए हैं रन। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की। मयंक अग्रवाल और ट्रेविस हेड आपको ओपनिंग करते देख सकते हैं। उसके बाद Abhishek Sharma, Aiden Markram, H Klaasen, Abdul Samad, Shahbaz Ahmed, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, Natarajan, Jaydev Unadkat, Mark Mayank Markande. ये रहेगी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन आपकी पंजाब की तरफ से। और इसमें से उम्मीद करता हूँ कि मयंक मार्कंडे या तो फिर जयदेव उनादकट इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में खेल सकते हैं। पंजाब की तरफ बात करें तो शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो आपको दिखेंगे ओपनिंग करते हुए। प्रभसिमरन सिंह फर्स्ट डाउन आएंगे, हो सकता है अथर्व तायडे को भी मौका मिल सकता है। L Livingstone, Jitesh Sharma, Sam Curran, Kagiso Rabada, Harshik Harshal Patel, Rahul Chahal, Hardeep Brar और हरप्रीत बरार और अर्शदीप सिंह। ये रहेगी पंजाब की तरफ से expected playing eleven. Impact player की भी बात करेंगे दोस्तों। बात करते हैं उसके बाद रिकॉर्ड्स की। हैदराबाद की तरफ देखेंगे कि आप क्लासन का रिकॉर्ड हेड टू हेड में एक मैच खेला हुआ है, वेन्यू पे कोई मैच नहीं है। रिसेंट परफॉर्मेंस दस चौबीस अस्सी तिरसठ की, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, इस I P L में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, मस्ट पिक होंगे। अनमोल प्रीत सिंह खेलने के चांसेस इनके काफ़ी कम हैं, वेन्यू हेड टू हेड कोई रिकॉर्ड नहीं है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो टी ट्वेंटी में एक सौ तेरह आठ और तिरालीस रन का है। दोस्तों पंजाब की तरफ बात करते हैं, Jitesh Sharma head to head में तीन मैच चौंतीस रन है, वेन्यू पे एक मैच इकतीस रन है। रिसेंट परफॉर्मेंस सोलह, छः, सत्ताईस और नौ। एक ठीक ठाक पिक रहेंगे। इस I P L में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं जिस टाइप के बल्लेबाज हैं। प्रभसिमरन सिंह फर्स्ट डाउन आएंगे पंजाब की तरफ से और हेड टू हेड में चार मैच इकतालीस रन है, वेन्यू पे एक मैच छब्बीस रन बनाए हुए हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस पैंतीस, उन्नीस, पच्चीस, छब्बीस है। ठीक ठाक पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से देखेंगे इनको टीम में जगह जरूर मिल जाएगी ग्रैंड लीग की टीम में। और विकेट कीपर सेक्शन में दोस्तों क्लासन एक मस्ट पिक रहेंगे, प्रभसिमरन सिंह मस्ट पिक रहेंगे और जितेश शर्मा आप चाहें तो अपने टीम में पिक कर सकते हैं। चलिए और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं, उसके बाद जितेश शर्मा का तय करेंगे। दोस्तों उसके बाद हैदराबाद की बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं। मयंक अग्रवाल दो मैचों में इक्कीस रन बनाए हैं, वेन्यू पे बारह मैच दो सौ छियालीस रन है। रिसेंट परफॉर्मेंस सोलह, ग्यारह, बत्तीस, आठ। आज के मैच में परफॉर्म करने की काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है, मस्ट पिक रहेंगे। ट्रेविस हेड एक मैच खेला है, हेड टू हेड ग्यारह रन बनाए हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस इकतीस, उन्नीस, बासठ और उन्नीस है। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे और इस I P L में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, अपनी टीम को एक अच्छा स्टार्ट दे रहे हैं। अब्दुल सामद बात करते हैं आप, इनके हेड टू हेड में तीन मैच सोलह रन है, वेन्यू पे दो मैच सैंतीस रन है। रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो उनतीस जीरो पंद्रह। समझ में नहीं आता इनको टीम में पिक किया क्यों जाता है। इनकी परफॉर्मेंस मैं काफ़ी अरसे से देख रहा हूँ, इनकी परफॉर्मेंस में किसी भी तरह का कोई इंप्रूवमेंट नहीं है। अभिषेक शर्मा आप देखेंगे हेड टू हेड में पाँच मैच इक्यानवे रन है, वेन्यू पे तीन मैच एक सौ नवासी रन है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे सैंतीस, उनतीस, तिरसठ, बत्तीस। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, वाइस कैप्टन के दावेदार रहेंगे। वेन्यू रिकॉर्ड इनका काफ़ी अच्छा है, तो हो सकता है कैप्टन वाइस कैप्टन में इनको जरूर कोई ना कोई पिक जरूर करेगा और इनके परसेंटेज भी कैप्टन वाइस कैप्टन के ज़्यादा है। तो हैदराबाद बैटिंग सेक्शन में तीन प्लेयर में इंपॉर्टेंट निकल के आ रहे हैं, जिसमें ट्रेविस हेड, मयंक अग्रवाल और अभिषेक शर्मा हैं। दोस्तों उसके बाद बढ़ते हैं पंजाब की तरफ से। शिखर धवन ग्यारह मैचों में तीन सौ चौंसठ रन हेड टू हेड बना है, वेन्यू पे चौदह मैच तीन सौ बाईस रन है। रिसेंट परफॉर्मेंस एक सत्तर पैंतालीस और बाईस रन। एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, होम ग्राउंड एक तरीके से रहेगा पंजाब के लिए। शिखर धवन अपनी टीम को काफ़ी अच्छा स्टार्ट दे सकते हैं, तो एक मस्ट पिक रहेंगे। जॉनी बेयरस्टो आप देखेंगे हेड टू हेड में दो मैच पैंतीस रन है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे तो बाईस और बयालीस आठ की है। दो मैचों में एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस आई है और जॉनी बेयरस्टो जिस टाइप के बैट्समैन हैं उस टाइप की अभी परफॉर्मेंस नहीं आई है। बैटिंग पिच रहेगी फर्स्ट इनिंग में अगर, तो Jonny Bairstow important role play कर सकते हैं आज के, हालांकि वेन्यू रिकॉर्ड इनका उतना अच्छा नहीं है। शशांक सिंह एक मैच में इकसठ रन परफॉर्म किया था और पंजाब को काफ़ी अच्छी जीत दिलाई थी और वेन्यू पे और हेड टू हेड पे कोई रिकॉर्ड है नहीं। पहले मैच से किसी भी प्लेयर की परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग उनको नेक्स्ट मैच में चांस देना इतना आसान नहीं होता है, फिर भी शशांक चाहें तो आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। मैं इनको भी एक दो मैच में और देखना चाहूँगा कि इनकी बैटिंग ऑर्डर क्या रहता है, इनका परफॉर्मेंस कैसी रहती है। अभी इनको जज करना उतना अच्छा नहीं रहेगा I P L में। तो पंजाब की तरफ से शिखर धवन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे और जॉनी बेयरस्टो, इन दोनों में कोई एक प्लेयर आप अपनी टीम में पिक करके चल सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हैदराबाद के ऑलराउंडर सेक्शन में। हेड टू हेड में तीन मैच एडम मार्करम ने खेले हैं और निन्यानवे रन बनाए हैं, विकेट कोई नहीं मिला है। वेन्यू पे चार मैच एक विकेट मिला है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो पचास सत्रह बयालीस अठारह। एज अ बैट्समैन आप जरूर पिक कर सकते हैं। और एडम मार्करम इस I P L में अभी तक देखा गया है कि ओवर कराने को उस हिसाब से मिल नहीं रहा है। मार्को जेंसन अभी टीम में जगह नहीं मिल पा रही है। हेड टू हेड दो मैच खेले हैं, कोई विकेट नहीं है। वेन्यू पे कोई विकेट नहीं है। रिसेंट परफॉर्मेंस एक छप्पन चार और विकेट देखे तो जीरो एक दो। बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे जाएंगे। अगर टीम में जगह मिलती है तो जरूर पिक करिएगा। शहबाज अहमद की बात करते हैं तो इनको लगभग हर मैच में एक ना एक विकेट जरूर मिला है इस I P L में। रिसेंट परफॉर्मेंस अट्ठारह बाईस जीरो की है। वेन्यू पे पांच मैच खेले हैं, पांच विकेट भी निकाले हैं। हेड टू हेड में पांच मैच खेले हैं और तीन विकेट भी निकाले हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे और मोस्टली ग्रैंड लीग की टीम से ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छे पिक हो सकते हैं। वॉशिंगटन सुंदर एक ही मैच खेला है, अभी तक जीरो रन बनाए हैं। वेन्यू पे दो मैच जीरो विकेट है। हेड टू हेड में छः मैच तीन विकेट हैं। बैटिंग से तैंतीस और पच्चीस आप देखेंगे कि स्कोर करा हुआ है, लेकिन इस I P L में नहीं है, वो टी ट्वेंटी में खेला हुआ है डोमेस्टिक में। एक ठीक ठाक पिक रहेंगे। उम्मीद कम है इनको कि हैदराबाद अपनी टीम में ले, टीम में जगह इनकी बनती नहीं है। फिर भी अगर इनको टीम में जगह मिलती है तो बैटिंग ऑर्डर डिपेंड करेगा इनका कि किस ऑर्डर पे बैटिंग करने आते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप चाहें तो पिक कर सकते हैं। एज अ बॉलर अच्छे पिक बिल्कुल नहीं रहेंगे। तो हैदराबाद ऑलराउंडर सेक्शन में मार्करम एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। शहबाज अहमद की बात करें तो ग्रैंड लीग के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। मार्को जेंसन को अगर टीम में जगह मिलती है तो मस्त पिक रहेंगे। दोस्तों बात करते हैं पंजाब के ऑलराउंडर सेक्शन में। सैम करन पाँच मैच तीन विकेट है। वेन्यू पे ग्यारह मैच दस विकेट है। रिसेंट परफॉर्मेंस पाँच जीरो तेईस तिरसठ है, विकेट जीरो तीन एक जीरो। क्वालिटी प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट जरूर हो जाएगा, मस्ट पिक रहेंगे। लिविंगस्टन बॉलिंग से तो कोई इनको विकेट नहीं मिले हैं। बैटिंग से देखेंगे तो अट्ठाईस सत्रह अड़तीस, हेड टू हेड में चार मैच चौवालीस रन बनाए हैं, कोई विकेट नहीं मिला है। वेन्यू पे चार मैच खेले हैं, एक विकेट और एक सौ छियालीस रन बनाए हैं। बैटिंग पिच के अकॉर्डिंग आप देखेंगे लिविंगस्टन के बारे में तो ठीक ठाक खेल लेते हैं पंजाब की तरफ से। और लिविंगस्टन के बारे में काफ़ी I P L से जज किया गया है प्रीवियस I P L से कि वैसे ये साल भर परफॉर्म करें या ना करें, पर I P L में कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस जरूर देखे जाते हैं, तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। आप जिस मैच में इनको ड्रॉप करेंगे उसी मैच में परफॉर्म करेंगे, तो इसलिए एक ना एक टीम में आप उनको जरूर पिक करके चलिएगा। सिकंदर रजा लास्ट मैच में इनको बैटिंग करने का मौका मिला था, पंद्रह रन बनाए थे, उससे पहले छः और बाईस, विकेट जीरो जीरो एक। वेन्यू पे दो मैच एक विकेट है, हेड टू हेड एक मैच खेला हुआ है, कोई विकेट नहीं मिला है। एक ठीक ठाक पिक रहेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं और इनका ऑर्डर भी ठीक ठाक रहेगा बैटिंग के लिए। बैटिंग आने के चांसेस भी पंजाब की तरफ बनते हैं।
क्रिस वोक्स क्रिस वोक्स खेलने के चांसेस कम है, फिर भी आप इनका वेन्यू रिकॉर्ड देख सकते हैं। एक मैच में दो विकेट लिए हैं इस वेन्यू पे, काफ़ी अच्छे बॉलर भी हैं और बैटिंग आती है तो बैटिंग से भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करते हैं। हेड टू हेड में दो मैच चार विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो एक एक। टीम में जगह मिलती है तो मस्ट पिक रहेंगे। पंजाब के ऑलराउंडर सेक्शन में देखेंगे सैम करन मस्ट पिक रहेंगे। लिविंगस्टन और सिकंदर रजा में किसी एक के साथ आप अपनी टीम में जा सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं हैदराबाद के बॉलिंग सेक्शन में। पैट कमिंस चार मैच चार विकेट है, वेन्यू पे दो मैच छः विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस एक एक दो एक, मस्ट पिक रहेंगे। बैटिंग ऑर्डर तो डिपेंड नहीं करता है कि इनका कभी ऊपर आएगा, पर एज अ बॉलर एक ना एक विकेट जरूर ले जाते हैं, काफ़ी अच्छी बाउंस डालते हैं, बैट्समैन को मजबूर करते हैं शॉट मारने के लिए और बाउंड्री लाइन पे मैक्सिमम कैचेज इनकी बॉलिंग से जो देखने को मिलेंगे आपको, इसलिए पैट कमिंस एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहते हैं और एज अ कैप्टन अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। भुवनेश्वर कुमार देखेंगे तो बारह मैचों में सत्रह विकेट निकाले हैं, वेन्यू पे एक मैच जीरो विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस एक ही विकेट मिला है। दोस्तों भुवनेश्वर कुमार की बात करें तो काफ़ी अरसे से देखा गया है कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं निकल के आ रही है। क्वालिटी बॉलर है, हो सकता है कि इस आईपीएल में अभी तक उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं निकल के आई है, हो सकता है आज के मैच में एक आधा विकेट जरूर निकाल के दे आपको। टी नटराजन का देखते हैं, चार मैच चार विकेट है, वेन्यू पे दो मैच एक विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस एक तीन। क्वालिटी प्लेयर है, काफ़ी अच्छी यॉर्कर डालते हैं, लाइन लेंथ से बॉल डालते हैं और टीम इनको प्रमोट भी करती है आईपीएल में, और आप चाहें तो इनको अपनी टीम में जरूर रखिएगा। क्वालिटी प्लेयर है, कैप्टन वाइस कैप्टन की रेस में भी हो सकते हैं क्योंकि जब भी विकेट निकालते हैं बंडल्स में विकेट निकाल के देते हैं अपनी टीम को। मयंक मार्कंडे की बात करते हैं तो चार मैच पाँच विकेट है, वेन्यू पे एक मैच जीरो विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो एक जीरो। मयंक मार्कंडे के देखेंगे तो जिस हिसाब से ये बॉलर है उस हिसाब से इनको विकेट नहीं मिल रहे हैं इस आईपीएल में, और टीम में जगह भी मुझे इस मैच में लग रही है कि इनकी जगह कोई ना कोई नए प्लेयर को चांस दिया जा सकता है। जयदेव उनादकट ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे आपके लिए, सात मैचों में पांच विकेट, हेड टू हेड में वेन्यू पे दो मैच दो विकेट, रिसेंट परफॉर्मेंस एक जीरो दो। बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं, पर बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है। बॉलिंग में बात करें तो मीडियम पेस बॉलर हैं और स्लो बॉलिंग कराने के लिए काफ़ी जाने जाते हैं और उसी लालच वाली बॉलिंग में कोई ना कोई विकेट जरूर देके जाता है, इसलिए अगर टीम में जगह मिलती है तो एक नज़र जरूर बनाए रखिएगा जयदेव उनादकट पे। हैदराबाद की तरफ से दो प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, पैट कमिंस, नटराजन। बाकी तीन प्लेयर में किसी एक प्लेयर को अपनी टीम में चूज कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद बात करते हैं पंजाब के बॉलिंग सेक्शन में। रबाडा दस मैच सोलह विकेट है, वेन्यू पे पाँच मैच छः विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस दो एक दो एक। जिस हिसाब से पैटर्न चल रहा है उस मैच में जरूर लग रहा है कि एक विकेट जरूर ले जाएंगे। क्वालिटी प्लेयर है, इस आईपीएल में ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं, सबकी टीम में जरूर होंगे ये, एक नज़र जरूर बनाए रखिएगा इन पे। अर्शदीप सिंह की बात करते हैं, आठ मैच दस विकेट हेड टू हेड पे, वेन्यू पे आठ मैच ग्यारह विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो दो जीरो दो।
पैटर्न के अकॉर्डिंग लगता है कि आज के मैच में फिर दो विकेट मिलेंगे। क्वालिटी प्लेयर है, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग आए, बॉलिंग आए या सेकंड इनिंग में बॉलिंग आए, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे पंजाब की तरफ से। हर्षल पटेल वेन्यू पे पाँच मैच छः विकेट है, हेड टू हेड आठ मैच सात विकेट है। रिसेंट परफॉर्मेंस एक जीरो एक दो, एक ठीक ठाक पिक रहेंगे, मीडियम पेस बॉलर है। इस I P L में उस हिसाब से बॉलिंग इनकी नहीं हो रही है जिस हिसाब से ये प्रीवियस I P L में अपनी परफॉर्मेंस दे चुके हैं। राहुल चहर सात मैच आठ विकेट हैं, वेन्यू पे चार मैच दो विकेट, रिसेंट परफॉर्मेंस एक जीरो एक जीरो, ठीक ठाक पिक रहेंगे। इस I P L में ये भी अच्छा कमाल नहीं करके दिखा पा रहे हैं। हरप्रीत बरार मस्ट पिक रहेंगे, स्टार प्लेयर रहेंगे आज के मैच के लिए। हेड टू हेड तीन मैच तीन विकेट है, वेन्यू पे छः मैच चार विकेट है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो एक जीरो दो एक, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं और ऑलमोस्ट हर मैच में इनको विकेट मिलता जरूर है। तो हरप्रीत बरार को अपनी टीम में जरूर पिक करिएगा। नेथन एलिस इनके खेलने के चांसेस इनके काफ़ी कम हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस दो जीरो दो। पंजाब की टीम में अगर नाथन एलिस आते हैं तो पंजाब की टीम को थोड़ा सा बूस्ट जरूर मिलेगा, कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा। नाथन एलिस काफ़ी अच्छी I P L में बॉलिंग कराते हैं और जब भी विकेट ले जाते हैं तो बंडल्स में विकेट इनको मिलते हैं, टीम में इनको जगह मिलती है, तो एक नज़र इन पर जरूर बनाए रखिएगा। पंजाब के बॉलिंग सेक्शन में दो प्लेयर तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, रबाडा, अर्शदीप और हरप्रीत बरार, ये तीन प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। बाकी प्लेयर चाहें तो अलग अलग टीमों में आप अपने रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं अब इम्पैक्ट प्लेयर के बारे में। आशुतोष शर्मा एक मैच इस I P L में खेला है, इकतीस रन बनाए हैं, ठीक ठाक पिक रहेंगे। वैसे मैंने इनकी परफॉर्मेंस देखी है, उतनी अच्छी परफॉर्मेंस है नहीं। रिले रोसो टीम में जगह नहीं मिल पा रही है, पाँच दस तेरह, venue head to head record इनका कुछ है नहीं। ऋषि धवन एक मैच खेला हुआ है, हेड टू हेड में वेन्यू पे आठ मैच छः विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस में दो विकेट मिले हैं। क्वालिटी प्लेयर है, मीडियम पेस बॉलर हैं, प्रीवियस I P L में देखा था इनकी परफॉर्मेंस, काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा लेते हैं, लेंथ टू लेंथ बॉलिंग कराते हैं, विकेट जरूर इनको एक ना एक जरूर मिलता है और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। टीम में जगह मिलती है तो जरूर नज़र बनाए रखिएगा। अथर्व तायडे ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको टीम में जगह नहीं मिल पा रही है, चाहे ये फर्स्ट डाउन खेले या सेकंड डाउन खेले, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। रिसेंट परफॉर्मेंस उनतीस चालीस सैंतीस की है। लास्ट I P L में एक दो मैचों में इनको मौका मिला था और अपने को प्रूव भी किया था एज अ बैट्समैन। अगर टीम में जगह मिलती है तो मस्ट पिक रहेंगे। हरदीप सिंह भाटिया की बात करते हैं तो रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो सात इकसठ चौंतीस की है, ठीक ठाक पिक रहेंगे एज अ बैट्समैन और बॉलिंग भी थोड़ी बहुत करा ही लेते हैं। टीम में जगह बनने के चांसेस इनके काफ़ी कम हैं। अगर टीम में जगह मिलती है तो अथर्व तायडे या हरप्रीत सिंह भाटिया दोनों में से कोई भी प्लेयर आप चूज कर सकते हैं। हैदराबाद के इम्पैक्ट प्लेयर में आप देखेंगे तो फजल हक फारूकी, रिसेंट परफॉर्मेंस एक दो चार की है, हेड टू हेड एक मैच दो विकेट है, ठीक ठाक बॉलर है, अफगानिस्तान के बॉलर हैं।
टीम में जगह मिलती है तो नज़र बनाए रखिएगा। उमरान मलिक अभी तक I P L में डेब्यू नहीं हो पा रहा है इनका, इस वाले में दो हज़ार चौबीस में नज़र नहीं आ रहे हैं। हेड टू हेड तीन मैच आठ विकेट है, रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो तीन जीरो। दोस्तों उमरान मलिक की बात करें तो मेरे ख्याल से ये सिर्फ स्पीड के लिए ही ज़्यादा जाने जाते हैं, काफ़ी तेज़ बॉलिंग करा लेते हैं एक सौ पचास के ऊपर की, लेकिन अगर इनकी लाइन लेंथ की बात करें तो उतनी अच्छी लाइन लेंथ नहीं है। तो अगर टीम में इनको मौका मिलता भी है तो कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस तो नहीं रहेंगे, फिर भी एक आधा विकेट हो सकता है अपनी स्पीड के थ्रू जरूर ले जाए, वो भी बैट्समैन की गलती से। राहुल त्रिपाठी इसी वेन्यू पे एक मैच पे पचास रन बनाए हैं, हेड टू हेड में ग्यारह मैच तीन दो चार रन है, रिसेंट परफॉर्मेंस बीस चौदह पंद्रह। इस I P L में अभी तक इनको जगह नहीं मिल पा रही है, मिलती है तो ठीक ठाक पिक रहेंगे। ग्लेन फिलिप रिसेंट परफॉर्मेंस तेईस और तीस पैंसठ है, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, बॉलिंग भी थोड़ी बहुत करा लेते हैं, टीम में जगह मिलना मुश्किल है, फिर भी अगर टीम में जगह मिलती है तो ज़रूर उन पर नज़र बनाए रखिएगा। तो अब बात करते हैं सेक्शन में। हैदराबाद की तरफ देखेंगे तो Unadkat, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, T Natarajan चार चार ओवर पूरे कराएंगे अगर नटरा जयदेव उनादकट को टीम में जगह मिलती है उस कंडीशन में। Remaining over Markram, Abdul Samad, Mayank Markande में डिवाइड हो सकता है। डेथ ओवर में जयदेव उनादकट, भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन ये कंफर्म बॉलिंग कराएंगे। पंजाब की तरफ देखेंगे तो Arshdeep, Rahul Chahar, Harshal Patel, Kagiso Rabada, Sam Curran चार चार ओवर कंप्लीट डालेंगे। रिमेनिंग ओवर बरार में डिवाइड हो सकता है। डेथ ओवर में सैम करन, कगासो रबाडा और अर्शदीप में डिवाइड हो सकता है, जिसमें अर्शदीप और कगासो रबाडा के कराने के चांसेस ज़्यादा हैं। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं कि की प्लेयर हैदराबाद की तरफ से मयंक या अभिषेक शर्मा में कोई एक प्लेयर होगा जो आज के मैच में परफॉर्म करके देगा। अभिषेक शर्मा के चांसेस ज़्यादा है परफॉर्म करने के इस वेन्यू पे, इनको थोड़ी बहुत प्रैक्टिस है खेलने की। ट्रेविस हेड इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, टीम को अच्छा स्टार्ट दे सकते हैं। एडम मार्करम बॉलिंग से तो पॉइंट नहीं दे सकते, पर बैटिंग अभी इनकी ठीक ठाक चल रही है। एच क्लासन इस I P L में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। भुवनेश्वर या टी नटराजन में कोई एक प्लेयर परफॉर्म करके देगा। और पैट कमिंस का अगर आप देखें तो एज अ कैप्टन एक ना एक विकेट जरूर निकाल के देंगे अपनी टीम को। पंजाब की तरफ देखें तो शिखर धवन, प्रभसिमरन सिंह और लिविंगस्टन और सैम करन में कोई एक परफॉर्म करके देगा। रबाडा और हर्षल पटेल में कोई एक परफॉर्म करके देगा। अर्शदीप और अर्शदीप सिंह और हरप्रीत बरार, ये दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे पंजाब की तरफ से। अगर आप चाहें तो राहुल चहर को भी ट्राई कर सकते हैं हरप्रीत बरार के ए, की जगह, वो भी एक अच्छी पिक रहेंगे इस वेन्यू पे। दोस्तों बात करते हैं अब डेमो टीम की। विकेट कीपर सेक्शन में दोस्तों मैंने क्लासन और जॉनी बेयरस्टो दोनों को लिया है। बैटिंग सेक्शन में धवन, टी हेड, ए शर्मा और मैंने शशांक सिंह को मौका दिया है एक टीम में लास्ट परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग। मिडिल ऑर्डर में दोस्तों आप देखेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में करण और एस राजा को मैंने दिया है और बॉलिंग में पैट कमिंस और अर्शदीप सिंह, टी नटराजन। पहली टीम में मैंने इनको रखा है। दूसरी टीम देखेंगे तो एच क्लासन को रखा है मैंने, बेयरस्टो को मौका नहीं दिया है। उसके बाद मैंने शिखर धवन, टी हेड, अभिषेक शर्मा को दिया है।
ऑलराउंडर सेक्शन में मार्करम, सैम करन, एल लिविंगस्टन को दिया है, एस रजा को ड्रॉप किया है। और बॉलिंग सेक्शन में पैट कमिंस, रबाडा, अर्शदीप सिंह और मयंक मार्कंडे को मौका दिया है। दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो शिखर धवन अच्छी पिक रहेंगे, एच क्लासन वाइस कैप्टन के अकॉर्डिंग अच्छे पिक रहेंगे, टी हेड, अभिषेक शर्मा, ये चार player as a body batting section में आप देख सकते हैं। और ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन में अगर आप देख सकते हैं तो एक सैम करन पिक रहेंगे और एक अर्शदीप सिंह। ये छः प्लेयर रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए एक अच्छी पिक। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल को सपोर्ट करिए। जितना ज़्यादा चैनल सपोर्ट करेंगे उतने अच्छे रिकॉर्ड्स निकाले जाएंगे और उतने अच्छे आपको रिकॉर्ड्स देखने को मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगले मैच में।